अच्छा डेविड भाई आपका थीसिस हुआ है क्रिश्चियंस मूवीज़ के ऊपर मतलब जो क्रिश्चियंस मूवी दिखाई जाती है। तो हमें ये जानना है कि ये थीसिस करने से पहले और करने के बाद आपके अंदर क्या चेंज आया और पहले आप क्या सोचते थे क्रिश्चियंस मूवीज़ के बारे में और अब आप क्या सोचते हैं क्रिश्चियंस मूवीज़ के बारे में? क्या आप हमें ये बताएँगे?
ठीक है, सबसे पहले मैं शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ जयंत न्यूज़ चैनल का, जिनसे मुझे ये मौका मिला है कि ये मैं ये बोल सकूँ। थीसिस करने से पहले मैंने ये सोचा कि मूवीज़ जो है वो बहुत ही प्रभावशाली है, लोगों के ऊपर बहुत अच्छी तरह से प्रभाव कर सकती है, लोगों को कन्वर्ट कर सकती है, क्योंकि हम देश में किसी भी जगह जाए हम देखेंगे कि लोग सलमान खान को इमिटेट करते हैं, शाहरुख खान को इमिटेट करते हैं, अमिताभ बच्चन को करते हैं। और मैंने ये सोचा कि मूवीज़ भी ये काम कर सकती है क्रिश्चियन सर्कल्स में। लेकिन थीसिस करने के बाद, इंटरव्यूज़ लेने के बाद मैं इस नतीजे पे पहुँचा हूँ कि मूवीज़ प्रभाव कर सकती है, लेकिन पवित्र आत्मा के ताकत के बिना या परमेश्वर के ताकत के बिना कोई भी इंसान मसीह में नहीं आ सकता है, कन्वर्ट नहीं हो सकता है। मूवी कितना भी अच्छा हो, लेकिन वो इनर ट्रांसफॉर्मेशन सिर्फ और सिर्फ परमेश्वर की ओर से आ सकता है। ये मुझे सीखने को मिली। तो चाहो कल को हमारी स्ट्रैटेजीज कुछ भी हो क्रिश्चियन सर्कल में, ट्रांसफॉर्मेशन, इनर ट्रांसफॉर्मेशन सिर्फ परमेश्वर लेकर आ सकती है।
बहुत बार ऐसा होता है कि लोग मूवीज़ देखकर बहुत इमोशनल हो जाते हैं और फिर उसी इमोशनल में वो डिसीजन लेते हैं कि हम आज से ये करेंगे, आज से वो करेंगे। तो क्या कहीं ना कहीं ये जो क्रिश्चियंस मूवीज़ है, ये भी कहीं ना कहीं ये काम नहीं करती है कि लोगों को इमोशनली मूव करती है और लोग इमोशन होकर इमोशन में होकर अपने आप को यीशु मसीह के हाथ में सौंपने का फैसला करते हैं। क्या ये सारी बातें क्रिश्चियंस मूवीज़ पर जो इंडिया में बनती है उसके ऊपर क्रिटिसिज्म नहीं है? और अगर है तो क्यों है और नहीं है तो क्यों है? क्या आप हमें बताएँगे?
खैर, हमारे क्रिश्चियन सर्कल में ऐसा है कि अगर क्रिश्चियन क्रिटिसिज्म होती तो है, लेकिन होती है वेस्ट में। इंडिया में कुछ भी तुम, आप कुछ भी भगवान के ऊपर बनाओगे तो सब लोग एक्सेप्ट ही करते हैं। तो अगर कोई देखता है जीसस के मूवी को और जीसस को पसंद भी करता है, लेकिन उसमें उसमें कोई मतलब कोई बदलाव नहीं है। मतलब मैंने ये ये बोलूँगा कि उसमें इनर ट्रांसफॉर्मेशन नहीं हुआ है, लेकिन उसका नॉलेज जो जीसस के बारे में है वो मूवी ने बदल दी है। तो मूवीज यूजुअली हमारी आईक्यू को बदल सकती है, उसमें उतनी ताकत है। इनर वाली जो ट्रांसफॉर्मेशन है वो सिर्फ़ परमेश्वर लेकर आ सकता है। और रही बात, अगर कुछ लोगों में ट्रांसफॉर्मेशन नहीं होती है तो उसका आई थिंक मेजर क्रिटिसिज्म अगर बोल सकते हैं वो ये है कि शायद कल्चरल मिसकम्युनिकेशन हो सकता है या मूवी की स्टोरी सही नहीं बनी हो तो वैसा इंडिया में होना ज़रूरी है, लेकिन होता नहीं है, लेकिन सिर्फ़ वेस्ट में होता है।
एक और प्रश्न मेरा आपसे, क्या आप हमें बताएँगे कि पहली बार क्रिश्चियन मूवी कब बनी थी और कैसे बनी थी और वो मूवी क्या थी?
तो सबसे पहली फ़िल्म पूरी दुनिया में बनी थी 1895 में, और वो एक वो एक प्रॉपर मूवी नहीं थी, वो एक फोटोग्राफ टाइप फ़िल्म थी जिसमें बारह कुछ फ़ोटोज़ इमेजेस ऐसे बने थे। लेकिन सबसे पहले फ़िल्म जो बनी थी, वो एक्चुअली क्रिश्चियन फ़िल्म जो बनी थी, वो जीसस के ऊपर ही बनी थी 1897 में। और उसमें सिर्फ़ क्रूसिफिक्शन सीन डाला गया था और वो मूवी कुछ इस तरह से थी कि पिक्चर्स स्टिल थे। जैसे हमारा पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन होता है कि हम एक पिक्चर दिखाते हैं, फिर अगले बार एक मतलब फॉरवर्ड बटन दबा के हम एक दूसरा पिक्चर दिखाते हैं। उसी तरह ऐसे बारह पिक्चर्स में वो फ़िल्म तीन मिनट में ख़त्म हुई थी। तो वो सबसे पहले क्रिश्चियन फ़िल्म थी। और उसके बाद जो फ़िल्में भी बनाई गई थी, वो हमेशा बाइबल से बनाई गई थी शुरुआत में, हॉलीवुड में। और उसके बाद धीरे धीरे लोगों ने फिर दूसरे एस्पेक्ट्स में काम करना शुरू किया। तो जीसस का प्रभाव और जीसस के मोटिवेशन के वजह से ही फिल्म्स आगे बढ़ पाए। इनफैक्ट बॉलीवुड में भी आज बॉलीवुड अगर है तो जीसस फ़िल्म के द्वारा ही है, क्योंकि दादा ज, दादा भाई फाल्के जो एक अवार्ड मिलते हैं हिंदी सिनेमा में, उसको बोलते हैं फादर ऑफ़ इंडियन सिनेमा। उन्होंने 1912 में जीसस की एक फ़िल्म देखी थी अमेरिका में और उसने डिसाइड किया कि क्यों ना इसी तरह रामायण और महाभारत के ऊपर फ़िल्म बनाई जाए। और उसी तरह से आज हमारे इंडियन फ़िल्म भी उसी के वजह से आज है।
डेविड भाई, एक और प्रश्न आपसे कि इंडिया में कितनी क्रिश्चियन मूवीज़ बनी हैं और क्या आप उसके बारे में, उनके बारे में कुछ बताएँगे कि वो मूवी क्या थी, कैसे थी और कुछ उनके ऊपर क्रिटिसिज्म या कुछ उनके प्रोज या कॉन्स?
तो इंडिया में दो ऐसी फ़िल्में बनाई गई है यीशु मसीह के ऊपर। वैसे कई ज़्यादा बनाई गई है, लेकिन दो ऐसी फ़िल्में हैं जो मेजर फीचर फ़िल्म बने थे, जो तीन, दो, तीन घंटे के ऊपर चली है। इनमें से सबसे ज़्यादा पॉपुलर है करुणा नुदी। करुणा नुदी को एक तेलुगु वर्ड है, जिसको हमने मतलब जो हिंदी में दया सागर नाम से जानी जाती है। और दूसरा फ़िल्म है शांति संदेशम। अब Indian film, Indian Jesus films में एक फ़र्क ये है कि इंडियन जीसस फिल्म्स में सारे एक्टर्स Indians है और आपको इसमें गाने भी सुनाई देंगे, डांस भी सुनाई देंगे। दया सागर की खास बात यह है कि अगर कंपेयर करें वेस्टर्न फ़िल्म से, दया सागर का फ़िल्म एक एजेंड पॉलिटिकल एजेंडा से बनाई गई थी। वो बेसिकली फ़िल्म में ये बताते हैं कि Jesus किस तरह से लो कास्ट लोगों के बीच में रहता है और कैसे उनकी मदद करता है और कैसे हाई कास्ट वाले उसको एक्चुअली क्रूज पे चढ़ाते हैं। तो ये एक हाई कास्ट लो कास्ट जो इंडियन सिस्टम है वो उस फ़िल्म में डाली गई है। और उस फ़िल्म का मेन मोटिव ये है स्पिरिचुअल ट्रांसफॉर्मेशन नहीं, बल्कि सोशल ट्रांसफॉर्मेशन वो ये चाहते हैं कि लोग को ये पता चले कि Jesus सबको एक मानते हैं और उसी प्यार के वजह से Jesus क्रूज पे चढ़े हैं। उसी पाप जो हमने सोशल जो पाप किए उसी के वजह से क्रूज पे चढ़े। तो इंडियन फिल्म्स का यही एक ड्रॉबैक है कि इनका ये है। बाकी वेस्टर्न फ़िल्म ज़्यादा स्क्रिप्चुअल फोकस है। तो अगर Jesus में, Jesus फिल्म अगर India में बने तो उसको बाइबल के हिसाब से बननी पड़ेगी और राइट डॉक्ट्रिन के साथ बननी पड़ेगी। तो मेरे हिसाब से हर डिनोमिनेशन India में उसको एक्सेप्ट कर सकते हैं और ये सक्सेस भी हो सकता है। दया सागर उतना एक्सेप्ट हुआ नहीं है। शांति संदेशम फ्लॉप हो गई थी और यही रहा है हाल और हमारे पास इतने क्रिश्चियन ऑडियंस नहीं है कि हम ये सब दिखा सके।